हेलो डियर स्टूडेंट्स, चलें आज का सेशन शुरू करें। जैसा कि मैंने आपको लास्ट क्लास में कहाँ तक बताया था, याद करो। मैंने आपको टेंस की अगर मैं बात करूँ तो मैंने आपको बता दिया है, प्रेजेंट टेंस पूरा ख़त्म कर लिया हमने। Present indefinite, present continuous, present perfect, perfect continuous, right. और एक क्लास मैंने आपको दी थी Antonyms की, राइट। अब मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने वो सारी क्लासेस देख ली देख ली होंगी और अब हम लोग शुरू कर रहे हैं past indefinite tense, right. Past indefinite tense में रूल्स बात करते हैं, फिर आप इसकी प्रैक्टिस करना और मुझसे ढेर सारे डाउट्स पूछना, जैसा कि आप में से कुछ लोग पूछ भी रहे हैं, राइट। चलिए, क्या है Past Indefinite Tense की पहचान? Past Indefinite Tense में आप कोई काम जो कर चुके हो उसकी बात कर रहे हो और ये पास्ट की शुरुआत है। उसके बाद हम पास्ट कंटिन्यूअस, फिर उसके बाद पास्ट परफेक्ट और फिर पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस पढ़ेंगे। तो सबसे पहले क्या है देखो, बीते हुए समय की एक्टिविटी या इवेंट की बात करके हम बोलते हैं। यानी इसे मैंने आपको क्या बताया कि जो समय हमारा बीत गया हम उसकी बात करते हैं, राइट। तो बीते हुए समय यानी भूतकाल हो चुका है और कोई इवेंट की जब आप बात करोगे तो आप किस टेंस में बात करोगे? Past indefinite. अगर हिंदी में हम बात करें तो लास्ट में क्या लगता है बताओ? ता था, ती थी, किया, लिया, दिया। समझ रहे हो? मैंने किया, मैंने लिया, मैंने दिया, मैंने खाया, मैंने सोया, मैं खेला। तो ये सब क्या है? ता था, ती थी। अगर लग रहा है, अगर आप कोई एक्टिविटी बता रहे हो, मैं खेलता था, मैं कूदता था, मैं नाचता था, तो ये सब क्या है? पास्ट की बात है। Very clear. चलो अब वर्ब की बात करो। वर्ब अब इसमें आपको पढ़ना पड़ेगा, यानी अब आपको वर्ब याद करनी पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पे जो वर्ब यूज होती है वो सेकंड फॉर्म यूज होती है। जैसे अगर मैं वर्ब की बात करूं तो गो, वेंट, गॉन। तो सेकंड फॉर्म क्या हुई? Went is the second form of go. तो go, went, gone, go, went, gone. तो present indefinite, sorry past indefinite में हम लोग कौन सी वर्ब यूज करेंगे? Second form of verb. Very clear. चलो, और यहाँ पे so you have to learn verb, जैसा कि मैंने आपको बता दिया। अब आपको वर्ब याद करनी पड़ेगी, यानी वर्ब की फॉर्म भी याद करनी पड़ेगी, फर्स्ट फॉर्म, सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म, राइट। वो मैं आपको, मैंने पीडीएफ भेज भी दिया है, मैं दोबारा भेज दूंगा कुछ वर्ब की फॉर्म, फिर आप उसको याद करना। चलिए, अब जैसा कि कुछ फॉर्म लेते हैं जो हम सेंटेंस बनाएंगे, फिर हम उससे सेंटेंस बनाने की प्रैक्टिस करेंगे। चलो, अफर्मेटिव सेंटेंस, इसका मतलब क्या होता है? जब आप एक पॉजिटिव सेंटेंस बनाते हो तो इसका फॉर्मूला क्या कहता है? सब्जेक्ट प्लस वर्ब की second form plus object. Subject क्या होता है? वी, यू, दे, ये सब्जेक्ट होते हैं। वर्ब की सेकंड फॉर्म आप यूज करोगे और ऑब्जेक्ट, राइट। जैसे एक सेंटेंस बनाए इसका, I did my class work last night. अब ये did second है किसी काम को करने की, do, did, done. तो did मतलब किया, मैंने अपना क्लास वर्क पिछली रात को किया।
क्लियर? अब आ जाओ नेगेटिव सेंटेंस बनाने के लिए फॉर्मूला क्या बन जाएगा? सब्जेक्ट Did not लगाएंगे आप, क्या लगाएंगे? Did not. Did not verb की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। मेरी बात समझ आई आपको? सब्जेक्ट Did not लगाएंगे, अब यहाँ पे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाएंगे। तो प्रेजेंट इंडेफिनिट डू या डज, तो जब आप डज लगाते थे तो फिर वर्ब में एस या ई एस नहीं लगाते थे। ये वही चीज आ गई यहाँ पे। जब आप Did use करेंगे, चाहे वो क्वेश्चन मार्क के लिए अभी आगे हम पढ़ेंगे, या फिर आप नॉट के साथ Did लगा रहे हैं, Did not, तो फिर आप वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाएंगे। इंटेरोगेटिव का क्या फॉर्मूला बनेगा? इंटेरोगेटिव का Did पहले लगा दोगे, फिर सब्जेक्ट, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस सब्जेक्ट। मतलब जहां पे Did का यूज हो गया वहां पे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। क्लियर? चलिए अब चौथा फॉर्मूला। अब देखो नेगेटिव इंटेरोगेटिव सेंटेंस में कैसे बनाओगे आप। नेगेटिव इंटेरोगेटिव मतलब क्वेश्चन के साथ अगर मना करना हो तो Did सब्जेक्ट नॉट वर्ब की first form plus object. Clear? Did subject के साथ नॉट वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ऑब्जेक्ट। ठीक, इसका एक सेंटेंस बना लेते हैं। Did I not do my class work last night. देखो यहाँ पे फर्स्ट फॉर्म लगा दी मैंने, और Did क्या है जो मैंने समझाया था, इसमें आपको पहले लगाना है Did, राइट। चलिए अब इसकी प्रैक्टिस मैं आपको कराता हूं। प्रैक्टिस वन, प्रैक्टिस वन देखिए मैंने क्या बनाया है। I sung a song. Sung is the second form of sing. Sing, sung, sung. मैंने संग अ सॉन्ग, मैंने गाना गाया, मैंने एक गाना गाया। Did I sing a song, क्या मैंने एक गाना गाया, क्या मैंने एक गाना गाया। I did not sing a song, मैंने एक गाना नहीं गाया, मैंने एक गाना नहीं गाया। क्लियर हो रहा है आपको? चलो अब मना करो। Did I not sing a song, क्या मैंने एक गाना नहीं गाया। Did I not sing a song, did I not sing a song. जहां पे Did लग गया वहां पे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, और नॉर्मल में अफर्मेटिव सेंटेंस में वर्ब की सेकंड फॉर्म। क्लियर है? चलिए प्रैक्टिस टू पे आते हैं, करें प्रैक्टिस। चलो I went to college. Went is the second form of go. Go, went, gone. Go, went, gone. I went to college. मैं कॉलेज गया। I went to college. मैं कॉलेज गया। Did I go to college? अब आ गया Did, क्या लगेगा? वर्ब की first form. Did I go to college? क्या मैं कॉलेज गया? I did not go to college. मैं कॉलेज नहीं गया। Did I not go to college? क्या मैं कॉलेज नहीं गया? क्या मैं कॉलेज नहीं गया? वेरी क्लियर। प्रैक्टिस थ्री पे आ जाओ। Practice three, he read my book. अब ये रीड नहीं है, this is read.
वो क्या है, जब आप वर्ब याद करोगे तो रीड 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 ही होता है, बट प्रोनाउंसिएशन क्या है, रीड रेड रेड। तो यहाँ पे सेकंड फॉर्म है ये रीड की, तो यहाँ पे कैसे प्रोनाउंस करेंगे बोलो मेरे साथ, बोलो read read. He read my letter, he read my letter, उसने मेरा खत पढ़ा। Did he read my letter, did he read my letter, क्या उसने मेरा लेटर पढ़ा। He did not read my letter, he did not read my letter, तो उसने मेरा लेटर नहीं पढ़ा। Did he not read my letter, did he not read my letter, क्या उसने मेरा लेटर नहीं पढ़ा, राइट। तो second form read pronounce, first form read pronounce, clear. अब इसमें जो आपके लिए सिंप्लिसिटी के लिए मैं आपको याद दिला देता हूँ, ये मैंने आपके लिए सिंप्लिसिटी लिख भी दिया है। यहाँ I, we, you, he, she, it, singular name, plural name में वर्ब का कोई इश्यू नहीं है। याद करो मैंने सिखाया था do, does, फिर इसके साथ लगेगा ही के साथ ये, शी के साथ ये। यहाँ पे ऐसा कोई इशू नहीं है। यहाँ पे एस या ई एस का पंगा, डू या डज का पंगा, इज में क्या है, I am में क्या है, आर में क्या है, ऐसा कुछ नहीं। क्लियर? तो ये हुआ हमारा पास्ट इंडेफिनिट, ठीक है। इसकी खूब प्रैक्टिस करना, जो डाउट है मुझसे पूछना, right. Happy learning, bye bye.